Hello everyone, welcome to you your YouTube channel The Concept. जय हिंद टू ऑल। आज हम इस video lecture में डिस्कस करेंगे Indian Society and India के जो Art & Culture का सब्जेक्ट है उसका very important topic Scheduled Tribes of India. इस video lecture में डिस्कस किया जाएगा कुछ important facts and points Scheduled Tribes के बारे में। ये टॉपिक आपके यूपीएससी एग्जाम के लिए, स्टेट पीसीएस एग्जाम के लिए और बाकी जो अन्य गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं very interesting topic Scheduled Tribes of India. जो भारत में Scheduled Tribes हैं 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग भारत की कुल जनसंख्या का 8.6% कवर करता है। भारत में कुल 730 से भी ऊपर Scheduled Tribes नोटिफाइड की गई हैं और Scheduled Tribes को नोटिफाइड किया जाता है आर्टिकल 342 के अंतर्गत। भारतीय संविधान के आर्टिकल 342 के अंतर्गत इसमें प्रोसीजर मेंशन किया गया है कि किसी भी ग्रुप को यानी ट्राइब को Scheduled Tribe का स्टेटस दिया जाता है और ये स्टेटस दिया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा अंडर आर्टिकल 342। आर्टिकल 275 क्लॉज 1 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत एक गारंटी प्रोवाइड की जाती है कि जो भारत का कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है वहाँ से ग्रांट प्रोवाइड की जाती है हर साल, किसके लिए? Welfare of the Scheduled Tribes, Scheduled Tribes के भले के लिए, इन ट्राइब्स के डेवलपमेंट के लिए और इनकी भल-, भले के प्रमोशन के लिए। इंडिया में जो सबसे बड़ा ट्राइबल ग्रुप है उसका नाम है भील ट्राइबल ग्रुप। ये टोटल जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उसका 38% कवर करता है। वहीं दूसरे नंबर पे सेकंड लार्जेस्ट ट्राइबल ग्रुप है गोंड्स। वहीं इंडियन पार्लियामेंट की लोकसभा में Scheduled Tribes के लिए भी रिजर्व सीटें रखी गई हैं और कुल सीटों की संख्या है 47, यानी Scheduled Tribe की 47 सीटें रिजर्व हैं भारत के पार्लियामेंट में लोकसभा में। बात करते हैं भारत के उस राज्य के बारे में जहां पे सबसे अधिक ट्राइबल पॉपुलेशन पाई जाती है, तो 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा ट्राइबल पॉपुलेशन मिलती है। चलिए बात करते हैं भारत के उस राज्य के बारे में जहां पे सबसे ज्यादा ट्राइबल ग्रुप्स हैं, highest number of tribal groups. 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा ट्राइबल ग्रुप्स मिलेंगे आपको उड़ीसा में। उड़ीसा स्टेट में सबसे अधिक ट्राइबल ग्रुप्स हैं।
वहीं बात करते हैं particularly vulnerable tribal groups PVTGs के बारे में। ये Scheduled Tribes के उन ट्राइब्स को स्टेटस दिया जाता है जो बहुत ही ज़्यादा असुरक्षित है सभी ट्राइबल ग्रुप्स के अंतर्गत। वर्तमान समय में भारत में 75 PVTGs यानी 75 ट्राइबल ग्रुप्स हैं जिनको पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स का स्टेटस दिया गया है। और इन 75 में से हाईएस्ट नंबर PVTGs ग्रुप मिलेंगे आपको उड़ीसा राज्य में। National commission for scheduled tribe की बात करें तो national commission for scheduled tribe की स्थापना 2004 में की गई। इसकी स्थापना की गई आर्टिकल 338 को अमेंड करके। इस अमेंडमेंट को किया गया 89th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2003 के अंतर्गत, जिसके अंतर्गत एक नया आर्टिकल जोड़ा गया। इस आर्टिकल का नाम है आर्टिकल 338 ए। इसके अंतर्गत नेशनल कमीशन Scheduled Tribe के लिए एक अलग से आर्टिकल और कमीशन बनाया गया। इस प्रकार से कह सकते हैं जो national commission for scheduled tribe है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और ये बॉडी मिलके बनी है एक चेयरपर्सन, वाइस चेयरपर्सन, तीन अन्य मेंबर होते हैं और इन सबको अपॉइंट किया जाता है देश के राष्ट्रपति के द्वारा एक वारंट के अंतर्गत। इन पाँच सदस्यों में से एक मेंबर जो है वो महिला भी होना अनिवार्य है। One member must be a woman. वहीं मैप पे नजर डालते हैं, जो रेड कलर का एरिया है वहां पे उस राज्य की कुल पॉपुलेशन में सबसे अधिक पॉपुलेशन ट्राइबल की पाई जाती है। बात करें तो भारत के 705 ट्राइबल ग्रुप्स हैं जिनको Scheduled Tribe का स्टेटस मिला है। अप्रॉक्स इंडिया की टोटल पॉपुलेशन में 10.43 करोड़ पॉपुलेशन ट्राइबल ग्रुप्स की है। रूरल एरिया में 9.38 करोड़ लोग हैं, वहीं अर्बन एरिया में ट्राइबल ग्रुप्स के 1 करोड़ अप्रॉक्स पीपल रहते हैं। वहीं ट्राइबल ग्रुप की सेक्स रेशो के बारे में बात करें तो ओवरऑल इनकी सेक्स रेशो है 990, रूरल एरिया में है 991 और अर्बन एरिया में है 980। वहीं भारत के उस राज्य की बात करें जहां पे सबसे अधिक ट्राइबल पॉपुलेशन है वो है एमपी। एमपी में 14.7% पॉपुलेशन जो है ट्राइबल है। सेकंड रैंक पे है महाराष्ट्र 10.1% के साथ। बात करें भारत के उन राज्य और यूटीज के बारे में जहां पे कोई भी ट्राइबल ग्रुप नहीं है, वो है पंजाब, चंडीगढ़, हरियाणा, NCT of Delhi and Puducherry. और ये सारा डाटा प्रोवाइड किया गया है 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग। तो इस तरह से इस video lecture में हमने डिस्कस किया Scheduled Tribes of India के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड पॉइंट्स के बारे में, जो आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। video lecture पसंद आया है, video lecture को Like करें, अपने वैल्यूएबल Comment करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस video lecture को शेयर करें और आपके channel The Concept a path for success को Subscribe करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।